देखिए, अभी रिजर्वेशन में जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है उस पर बहुत बवाल चल रहा है। एक पेपर का कटिंग सोशल मीडिया पर इतना ज़्यादा वायरल हो रहा है कि आपको हम बता नहीं सकते हैं, जन जन के मोबाइल में वो पहुंच चुका है। उसमें बताया गया है कि Jitan Ram Manjhi ने कहा कि आरक्षण समाप्त होनी चाहिए। हमारे साथ हम पार्टी के नेता हैं, गया जिला से जिला अध्यक्ष Naraya Parasad Manjhi जी हैं। हम जानना चाहेंगे कि सर, क्यों आप लोग आरक्षण समाप्त करवाना चाहते हैं, ऐसा आपका नेता का बयान है।
देखिए, हमारे आदरणीय नेता का ऐसा कोई बयान नहीं है और जो हम एक तरह से कह सकते हैं आरक्षण खोर लोग, स्वार्थी लोग जो नहीं चाहते हैं कि उनके भी जो भाई पीछे छूट गए हैं उनको भी आगे बढ़ने का मौका मिले, वैसे स्वार्थी लोग कहीं ना कहीं गलत ढंग से इसको प्रचारित कर रहे हैं। वो जो पेपर का कटिंग जो दिखाया जा रहा है, पूरे सोशल मीडिया पे वायरल किया जा रहा है, वो वर्ष 2016 का है। और उस समय मांझी साहब से लोग यही सवाल किए थे कि आज़ादी के इतने साल हो गए हैं, आप अभी मुख्यमंत्री हैं, आप दलित समाज में आज भी बहुत से लोग गरीब है जो आज भी कहीं ना कहीं उनको रहने के लिए घर नहीं है, उनके बच्चों को शिक्षा नहीं मिल रही है, वो आज भी कहीं ना कहीं घुमंतु जीवन जी रहे हैं, उनको उनके बारे में आप क्या सोचते हैं? तो उन्होंने यही कहा था कि बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जो सपना था, जो सोच था कि दलित वर्ग को आरक्षण जो मिला है, तो आरक्षण जितनी जातियां हैं सबको कहीं ना कहीं आगे बढ़ने का समान रूप से अवसर मिले, मौका मिले, सबको समान, सबको सम्मान मिले और समान रूप से सबको आगे बढ़ने का मौका मिले। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इस पर उन्होंने कहा था कि ऐसे आरक्षण का क्या लाभ जब आ, सभी लोग को हम लोग अब बाबा साहेब अंबेडकर का जो सोच है, जो सपना है, वो उसको हम लोग अंतिम व्यक्ति तक नहीं ले जा पा रहे हैं, तो ऐसे आरक्षण का कोई लाभ नहीं, इसको समाप्त कर देना चाहिए, इस रूप में कहा गया था। लेकिन अभी जो वर्तमान में जो सुप्रीम कोर्ट का जो बयान आया है, उसमें कहा गया है कि नए वर्गीकरण होना चाहिए, अनुसूचित जाति जनजाति के जो आरक्षण है उसमें कहीं ना कहीं वर्गीकरण होना चाहिए, लेकिन लोग उसको है दूसरे ढंग से प्रचारित किया जा रहा है। हम कहना चाहेंगे जो विरोधी दल है, जो कहीं ना कहीं जो राज्य सरकार, जो केंद्र सरकार यहाँ पर चल रही है, सुशासन की सरकार चल रही है, लोगों के लिए काम कर रही है, बिना लोगों में भेदभाव किए और अच्छे से काम कर रहे है, उस सरकार को अस्थिर करने के लिए, उसको बदनाम करने के लिए ऐसे लोग हैं सुप्रीम कोर्ट का हवाला दे करके उनका जो बयान आया है कि वर्गीकरण होना चाहिए, उसको गलत ढंग से लोगों में और खास करके नवयुवकों में गलत ढंग से प्रचारित किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि आरक्षण समाप्त हो जाएगा, लेकिन आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहेंगे कि आज तक कोई ऐसा पैदा नहीं हुआ है जो भारत में मिल रहे आरक्षण को कोई ख़त्म कर सके। आपके माध्यम से हम कहना चाहें, किसी के ताकत नहीं है, किसी का औकात नहीं है कि आरक्षण को समाप्त कर दे, लेकिन आरक्षण का भय दिखा करके लोग इस तरीके से कभी चुनाव में, जब चुनाव आता है तो ये लोग फिर आ जाते हैं कि आरक्षण खत्म होने वाला है।
एनडीए गठबंधन की सरकार है तो आरएसएस की सरकार है, आरक्षण खत्म हो जाएगा, इस तरीके का प्रपंच रहते हैं। अभी जो सुप्रीम कोर्ट का जो बयान है उसमें तो यही कहा गया है, क्रीमी लेयर की बात हुई तो उसमें स्पष्ट रूप से देश के आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्पष्ट रूप से कहा कि क्रीमी लेयर लागू नहीं होगा, वर्गीकरण होना चाहिए। हम लोग इसके पक्षधर हैं। आदरणीय Jitan Ram Manjhi जी को हम धन्यवाद देते हैं। वो एक अकेला ऐसा व्यक्ति है जो कभी भी चुनावी लाभ हानि सोचे बगैर और जो गरीब हित में जो अंतिम की खामियां थी उसको कहीं ना कहीं बार बार उठाने का काम किया। तो गरीब हित, दलित हित, जो वंचित वर्ग है उसकी आवाज़ उठाने में Jitan Ram Manjhi एक देश में एक ऐसे नेता है कि कभी राजनीतिक रूप से परवाह नहीं करते हैं कि उसका नफा होगा या नुकसान होगा। इस बात को वो जब बोले कि जो हम लोग में है, जैसे बिहार के संदर्भ में कहना चाहेंगे 22 जातियां हैं, उन 22 जातियों में है 4-5 जो हमारे बड़े भाई हैं उनको कहीं ना कहीं आरक्षण, आरक्षण का लाभ मिला है, निश्चित रूप से उनको लाभ मिला और मिलना भी चाहिए, ऐसा होना भी चाहिए। वो लोग शैक्षणिक रूप से आगे बढ़ गए हैं, आर्थिक रूप से आगे बढ़ गए हैं, सरकारी नौकरियों में उनकी कहीं ना कहीं भागीदारी हो गई, राजनीतिक रूप में कहीं ना कहीं भागीदारी हो गई। लेकिन आज भी कई ऐसी जातियाँ हैं जो आज भी देखिएगा उनमें शिक्षा का दर है 20% से कम है, राजनीतिक भागीदारी एकदम शून्य के बराबर है, आर्थिक रूप से ना उसमें कहीं किसी तरह से मिले सरकारी सेवा में, ना उनमें एक आईएएस पदाधिकारी मिलेगा, ना आईपीएस पदाधिकारी मिलेगा, ना बीएस बीपीएस पदाधिकारी मिलेगा। वो आज भी है ना, देश आज़ाद हुए इतने साल हो गए, लेकिन आज भी घुमंतु जीवन जीने को विवश है। मांझी मुसहर समुदाय है, नट है, मेहतर है, कई ऐसे जातियां जो आज भी देखिएगा उनको रहने के लिए जमीन नहीं है, सरकारी भूमि में सड़क के किनारे रहते हैं, जो आहरा है, पैन है, पोखरा उसके नीचे रहते हैं, और जब सरकार की योजना आती है तो लोग उठा करके फेंक दिया जाता है बिना व्यवस्था के। तो वैसे लोगों को कब जो आज़ाद बाबा साहब अंबेडकर का जो सपना है कि अंतिम व्यक्ति तक, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जो सपना है कि अंतिम व्यक्ति तक विकास की रोशनी जाना चाहिए, आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए, तो उसको कब मिलेगा? छिहत्तर साल हो गए अब तक नहीं मिला था, और छिहत्तर साल का हम लोग इंतजार करें। वर्गीकरण होना चाहिए, डंकी की चोट पर होना चाहिए, इसलिए नहीं लोग इसमें प्रचार कर रहे हैं कि जो जिन वर्गों को, जिन जातियों को आरक्षण का लाभ मिल चुका है, आगे बढ़ चुके हैं शैक्षणिक रूप से, राजनीतिक रूप से वो आगे बढ़ चुके हैं, उनको उस दायरे से बाहर कर दिया जाएगा। यही गलत बात बोला जा रहा है। किसी को आरक्षण के दायरे से बाहर नहीं किया जा सकता। बाबा साहब का दिया हुआ संविधान, उनका आरक्षण इतना कमजोर नहीं है कि कोई इसको, कोई जिसको इधर उधर करके खंडित कर सके। वो आरक्षण खत्म करने की बात ही नहीं हो रही। उसमें बात यही हो रही कि जो आरक्षण है, जो परसेंटेज अभी मिल रहा है, तो वैसे जातियां जो 10-12 जातियां जो एकदम आज भी वंचित है, जिनमें शैक्षणिक रूप से एकदम कमी है, राजनीतिक रूप से कोई भागीदारी नहीं है, आज भी घुमंतु जीवन जी रहे, वैसे लोग को भी आगे बढ़ने का अवसर मिलना चाहिए, उनके बच्चों को भी पढ़ने का अवसर मिलना चाहिए, अच्छी ज़िंदगी ज़िंदगी जीने का अवसर मिलना चाहिए। वो भी देश के नागरिक हैं, हमारे छोटे भाई हैं, उनको भी आगे बढ़ने का मौका मिलना चाहिए, इसलिए वर्गीकरण होना चाहिए। लेकिन लोग प्रचारित कर रहे हैं क्या, जो विरोधी खेमे के लोग हैं, इसको तो एक तरह से हम कहते हैं राजनीतिक दल के जो लोग हैं, विरोधी दल है, वो कहीं ना कहीं अपने षड्यंत्र में ले लिए। और जितने भी लोग आप सड़क पे हम कह सकते हैं उतरे थे, वो वैसे ही लोग को मानने वाले हैं जिनके नेता घोटालेबाज और परिवारवाद में रहते हैं, जिनके रहते देश राज्य में आज तक दलितों के लिए किसी तरह का कोई योजना नहीं बना है। और सामाजिक न्याय का ढिंढोरा ढिंढोरा पीटते कि हमारे नेता सामाजिक न्याय के पुरोधा। कैसा सामाजिक न्याय?
आपके जो दलित वर्ग में आज भी लोग हैं, वो आप आप संपन्न हो गए, सुखी हो गया, सारा चीज़ हो गया, शिक्षित हो गए, आपके बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ने लगे हैं, अच्छे खाने लगे हैं, अरे उनके लिए कौन सोचेगा? उनके लिए भी तो आवाज़ उठाने वाला कोई होना चाहिए ना। तो काली कह दीजिएगा, झूठा ढिंडोरा पीटिएगा कि हम लोग हमारे नेता है सामाजिक न्याय के पुरोधा है। कैसा पुरोधा है? जब इस मुद्दे पर बात होती है तो मुंह नहीं खोलते हैं और कहते हैं लोगों को जो युवा हैं, जो नया नया युवा स्कूल में पढ़ने वाले, कॉलेज में पढ़ने वाले, उनके दिमाग में गलत तरह से प्रचारित किया जा रहा है कि आपके हक का आरक्षण समाप्त किया जा रहा है, क्रीमी लेयर लाया जाएगा इकोनॉमिक के आधार पर, जबकि माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि क्रीमी लेयर नहीं होगा, इकोनॉमिक बेसिस पे नहीं होगा। हमारे नेता आदरणीय Jitan Ram Manjhi जी अपने बयान में कहे हैं कि क्रीमी लेयर नहीं होगा, इसके लिए माननीय प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देते। वर्गीकरण होना चाहिए तो कास्ट बेसिस पे नहीं होना चाहिए, वर्गीकरण होना चाहिए तो एजुकेशन बेसिस पे, एजुकेशन रेशियो क्या है उस बेसिस पे होना चाहिए। जिसका साक्षरता दर है, शैक्षणिक दर है 20% से कम है, उसको आगे बढ़ने के लिए आरक्षण का दायरा कुछ ना कुछ देना चाहिए। जिनका ज़्यादा है, 40% है, 50% है, भागीदारी ज़्यादा है, उसको कहीं ना कहीं उनको अलग कर देना चाहिए। इनके लिए भी कुछ विशेष व्यवस्था उसी में से करना चाहिए। हम लोग चार भाई हैं, चार भाई में दो भाई आगे बढ़ गए हैं, सब संपन्न हो गया, नौकरी पा लिया, सब चीज़ से आगे बढ़ गए हैं। तो मेरा छोटा भाई यदि शैक्षणिक रूप से पिछड़ गया है, आर्थिक रूप से पिछड़ गया, तो उसको आगे लाने के लिए कौन प्रयास करेगा? तो हम यदि स्वार्थी बन जाएंगे तो ऐसा होगा? तो हमको अपने स्वार्थ से निकलना पड़ेगा। उस छोटे भाई के लिए भी हाथ पकड़ के, उसे उंगली पकड़ करके उसको भी आगे हम लोग को लाना पड़ेगा। जब तब हम लोग जो जय भीम और बाबा साहब के अंबेडकर जो जो नारा लेते हैं, जय भीम बोलते हैं और उनके सपनों का भारत देखना चाहते हैं, उनके आरक्षण दिए हुए आरक्षण को कहीं न कहीं सही दिशा में जाते हुए देखना चाहते हैं, तो उन जो पीछे छूट गए हैं, जो वंचित है, उनको भी हाथ पकड़ करके आपको आगे लाना पड़ेगा। तब
आप लोग का जो विरोधी दल के लोग हैं वो कह रहे हैं कि आर्थिक आधार पे, शैक्षणिक आधार पे रिजर्वेशन नहीं दिया गया है, रिजर्वेशन दिया गया है छुआछूत के आधार पे। हम लोग के साथ छुआछूत किया जाता है, इसलिए रिजर्वेशन दिया गया है, आर्थिक आधार पे है ये नहीं है
ना। तो हम कहाँ इससे इनकार कर रहे हैं, ना हमारे नेता इनकार कर रहे हैं। हम लोग तो कह रहे हैं कि अनटचेबिलिटी है, डिस्क्रिमिनेशन है, वो कहीं ना कहीं आरक्षण का आधार है, वो तो रहेगा ही। और ऐसा है, ऐसा नहीं कि वो पूरी तरह से खत्म हो गया है, लेकिन धीरे धीरे जागरूकता आ रही है लोगों में। अब ऐसा नहीं, जो आज तो देखिएगा दलित वर्ग के कई लोग हैं सो अन्य संपन्न वर्ग में शादी ब्याह भी कर रहे हैं। आप संपन्न है तो कहीं कोई दिक्कत नहीं होता है। तो ये जो कहा जा रहा है बार बार कि नहीं, हम लोग कह रहे हैं इकोनॉमिक बेसिस पे बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ना कास्ट बेसिस पे होना चाहिए। हम लोग को कहना है उसका एजुकेशन बेसिस है, एजुकेशन दर है, जो साक्षरता दर है, शिक्षा का दर है, उस बेसिस पे किया जाए। और सरकारी, मान लीजिए सरकारी सेवा है या फिर नौकरी नौकरियों में है, सरकारी सेवा में है, या फिर आप कह सकते हैं व्यवसाय में है, उनको भी कैसे भागीदारी मिले, उनके लोग भी कैसे व्यवसायी बने, उद्योगपति बने, कैसे जज कलेक्टर बने, डीएम बने, उसके लिए हो, उनके बच्चे भी सरकारी नौकरियों में भागीदारी बने, शिक्षक मिले, उनका भी जीवन स्तर आगे बढ़े, इसके लिए बात हो रही। हम लोग कहाँ बात कर रहे हैं आरक्षण खत्म करने की कोई बात नहीं, उसी आरक्षण में से जो वंचित वर्ग है उसको दिया जाए। हम कहना चाहेंगे राम मनोहर लोहिया जी हैं या फिर कर्पूरी ठाकुर जी का हम नाम लेना चाहेंगे। जब अति पिछड़ों के लिए आरक्षण हुआ तो लोग उनको तरह तरह की गालियाँ दे रहे थे और तरह तरह की बातें कर रहे थे, और आज वही अति पिछड़ों के लिए जब आरक्षण हुआ तो देखिए सब कुछ ठीक चल रहा है। तो जब ओबीसी में पिछड़ा अति पिछड़ा हो सकता है तो एससी में क्यों नहीं हो सकता है? यहाँ समाप्त करने की बात थोड़े ना है। सोलह प्रतिशत आज आरक्षण मिल रहा है, ठीक है, जो जातियां छूट गई हैं, जो पिछड़ गई हैं, वंचित है, उनके लिए भी दो चार पाँच दस परसेंट आप अलग से व्यवस्था करिए। उनको जो मिल रहा, जो बाकी मिल रहा है उनको मिलता रहेगा, ऐसा थोड़े ना है। लेकिन आप कहीं जाइएगा, कहीं पे जाना है, ट्रेन में जाना है, प्लेन में जाना है, दरवाजे पर आप जाकर के खड़ा हो जाइएगा, लाइन लगा जाइएगा और आप आगे जा कर के बैठ रहे हैं और सारा सुविधा आपको मिल रहा है और पीछे में लोग खड़े अभी अपना अपनी बारी आने का आशा देख रहे कि अब हमको मौका मिलेगा, हमको मौका मिलेगा, तो ऐसा नहीं ना चलेगा। उसकी चिंता कौन करेगा? उसकी चिंता हम और आपको करना पड़े। वो दलित भी हमारे भाई है, वो भी बाबा साहब को मानने वाले लोग हैं। बाबा साहब का सपना था दलित वर्ग में सभी जातियों को मौका मिलना चाहिए आगे बढ़ने का, शैक्षणिक रूप में, आर्थिक रूप से या जिस किसी भी रूप से मिलना चाहिए। तो उनके लिए कौन सोचेगा? तो हम यही कहना चाहेंगे जो लोग इसका विरोध कर रहे हैं इसको पूरी तरह से समझे। यह राजनीतिक षड्यंत्र कुछ लोग कर रहे हैं, उससे आप लोग चेत जाइए, सजग हो जाइए। कुछ लोग इस तरीके के बातें बातें फैला करके हम दोनों भाइयों में कहीं ना कहीं आपसी बेमनसा बेमनस्ता पैदा करना चाहता, विभेद पैदा करना चाहता, ऐसे लोग से आप लोग सतर्क हो जाइए। हम लोग सब एक है और उसको कोई नहीं तोड़ सकता है। और बाबा साहब के दिए अंबेडकर को फिर से हम कहना चाहेंगे कि दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि इस आरक्षण को कोई समाप्त कर दे।
साथ
आरक्षण ऐसा आग है कि जो इसमें हाथ लगाएगा वो जल जाएगा।
साथियों, एक बात हम कहना चाहेंगे, 21 तारीख को जो भारत बंदी में लोग उतरे थे, ज़्यादातर के युवा लोग थे और उसमें देखा गया कि 14 साल से नीचे के जो बच्चे हैं उसकी जनसंख्या बहुत ज़्यादा देखा गया। मीडिया वाले ने बहुत बच्चों से सवाल भी किया कि रिजर्वेशन में जो कोटे में कोटा आया है इसके बारे में क्या जानते हैं, वो जवाब देने से बेचारे लोग माइक छोड़ छोड़ के भाग रहे थे। सर, इस पर क्या कहना चाहेंगे? बच्चे को रोड पर लाया जा रहा है, बच्चे से नारा लगवाया जा रहा है।
हम क्या कहना चाहेंगे, हम तो गया के संदर्भ में कहना चाहेंगे, एक माननीय विधायक हैं, वो जितने भी अनुसूचित जाति जनजाति के जो विद्यालय है वहाँ के बच्चों को गलत ढंग से कहीं न कहीं प्रचारित करके उनके दिमाग में गलत बात को कह करके और कहीं न कहीं सड़क पर उतारने के काम किया है कि आपका आरक्षण समाप्त हो रहा है तो क्रीमी लेयर लागू हो जा रहा है, या फिर जो आरक्षण के दायरे में कुछ जातियाँ आगे बढ़ गई उनको बाहर कर दिया जाएगा। इस तरीके से उनके मन में जहर घोला गया है और उनको मजबूर किया गया है कि वो सड़क पर उतरे और भारत बंद का समर्थन करें। जो लोग सही रूप में जान रहे हैं, आप राजनीतिक विश्लेषज्ञ हैं, कई लोग हैं, उनसे आप जानिए कि जो वर्गीकरण की बात हो रही है कहीं तक सही तथ्य पर कोई बात नहीं हो रहा, तो केवल इसको घुमा फिरा करके एन के प्रकरण किया जा रहा है, महिलाओं को उतारा जा रहा है कि आपका आरक्षण समाप्त हो जाएगा, आपकी दलितों को अब बाबा साहेब ने जो अम्बेड बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने जो संविधान में जो शक्तियाँ दी हैं हम लोग को, उसको कहीं के नष्ट किया जा रहा है, धूमिल किया जा रहा है, खंडित किया जा रहा है, गलत ढंग से प्रचारित किया जा रहा है। ऐसे लोग जो हैं, हम तो बार बार कहेंगे, ऐसे लोग जो हैं वो उनकी मानसिकता कहीं न कहीं सही नहीं रही है और वो जिनको नेता मानते हैं वैसे लोग वो पिछले अपने शासनकाल में क्या किए हैं किसी से छुपा हुआ नहीं है, कितना दलितों का भला किए हैं और किस तरीके से राज्य में और देश में उनके शासनकाल में क्या व्यवस्था थी वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। ऐसे लोग कहीं न कहीं घोटालेबाज जो है ना, घोटालेबाज हैं या कहे परिवारवादी लोग हैं, वैसे लोग कहीं न कहीं उनके नेता ऐसे, उनके नेता इस तरीके के सोच रखने वाले हैं, वैसे नेता के लोग हैं जो चाहते हैं कि राज्य में, बिहार में या देश में जो शांतिपूर्ण व्यवस्था से सरकार चल रही है, जो सजगता से सरकार चल रही है, विकास की जो काम हो रही है, उसको अवरुद्ध करें और एन केन प्रकरण हथकंडा अपना करके किसी भी तरह हमको सत्ता का लोभ, सत्ता का जो उनका लोलुपता है, ला, लालच है, वो पूरा हो, इसके लिए लोगों को बरगलाने का काम कर रहे हैं सर।
जो पेपर का कटिंग वायरल हो रहा है सर, आप बता रहे हैं कि 2016 का है, इसमें कितनी सत्यता है? उसमें Jitan Ram Manjhi जी क्या कहना चाहते थे जो हेडलाइन बनाया गया है कि आरक्षण को समाप्त कर देना चाहिए?
देखिए, हम पहले भी कह करके गए हैं कि वो जो कटिंग है 2016 का है और वो उनसे जब किसी तरह का सवाल किया गया कि आप मुख्यमंत्री हैं, आप रहे हैं, फिर भी आपके समाज में, दलित समाज में आज भी इतनी गरीबी है, तो देश आज़ाद हुए इतने साल हो गए हैं, आज तक उनको आरक्षण का लाभ नहीं मिला, आप लोग नेता, आप लोग क्या कर रहे हैं? उनका वही कहना था, आज जो वर्गीकरण की बात है और इस समय भी उन्होंने वही कहा था कि जो आरक्षण मिला है, यदि बाबा साहब की जो सोच है, जो संकल्प है, जो सपना है, इसके निर्माण में जो उन्होंने सोच रखा है, वो अंतिम व्यक्ति तक नहीं पहुंच रहा है, तो ऐसे आरक्षण का क्या लाभ? उनका संदर्भ का था कि आरक्षण का जो लाभ है अंतिम व्यक्ति तक, अंतिम जो सब जो पिछड़ गए हैं वैसे लोगों तक भी पहुंचे, इसलिए आरक्षण को हर हाल में लागू होना चाहिए, नहीं तो इस आरक्षण का कोई लाभ नहीं। उनका संदर्भ यह कहना, यह कहना नहीं है कि आरक्षण खत्म हो जाए।
तो ये थे हमारे साथ Naraya Parasad Manjhi जी, जो आरक्षण समाप्त करने का जो सोशल मीडिया पर एक पेपर का कटिंग वायरल हो रहा है, इनका कहना है कि Jitan Ram Manjhi जी के कहना था कि गरीब तक आरक्षण नहीं पहुंच रहा है, जो शोषित है, वंचित है, गरीबी रेखा से नीचे है, उस तक अगर आरक्षण नहीं पहुंच रहा है तो उस आरक्षण से क्या फ़ायदा जब बड़े लोग ही, संपन्न लोग ही आरक्षण का लाभ उठा रहे हैं। तो ऐसे आरक्षण का कोई मतलब नहीं बनता है, उसको आरक्षण खत्म कर देना चाहिए या फिर उस पर समीक्षा करके गरीबों तक पहुंचाना चाहिए। हमारे साथ थे Naraya Parasad Manjhi जी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा साथियों। बहुत बहुत धन्यवाद।